हेलो फ्रेंड्स विल्कम टू यूर ओन चैनल आज का वीडियो में हम आ गया है दा वेश्ट वंडर पर्क अफ दिल्ली बहुत सारे वेश्ट मेटिरियल से दुनिया का साथ आजूबा चीज इधर बनाया गया है अगर आप नए है हमारे चैनल में तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इंड तक वीडियो को देखिए हम पोज गये और हम दो टिकिट ले रहे हैं इधर टिकिट प्राइस 50 रुपिस वेश्ट टू वांडर का नियारेश्ट मेट्र स्टीशन है साराई काले खान मेट्र स्टीशन उसके बाद दो मिनिट का वाकिंग डिस्टेंस है अभी हम अंदर में एंट्री ले लिए एंट्री के बाद देखिए सामने एक जीप रखा हुआ है तो हमने पहली बार जीप पर चड़ूँगा देखके ये भी असली जीप लग रहा है लेकिन ये भी कुछ वेस्ट चीज से ही मना हुआ है वाव देखिए स्टियारिंग कैसे हुआ थे दुनिया का साथ वंडर चीज में से एक वंडर हमारे इंडिया में भी है ओ है हमारा सबसे प्यारा ताजमहल ऐसे सेवन वंडर पर्क इंडिया में बहुत कम ही है कलकाता में इको पार्क में ऐसा ही एक पार्क है हम उसमें गये थे अभी राजस्तान में भी सेम एक सेवन वांडर पार्क है इधर हमने कुछ अच्छा सेलफी ले लिये अभी हम अंदर की तरफ जाएंगे और एक एक करके सारे सेविन वांडर्स देखेंगे और आपको भी दिखाएंगे आइरन प्लेट्स से बना हुआ एक इगल था उधर अभी हम अंदर जाएंगे और देखिए यह है पिरामीड अफ गीजा लोहे का एंगल प्लेट्स, स्क्रैप, रेलिंग मेटेरियाल यह सब चीजों से इस पिरामीड को बनाया गया है इसके बाद हम जाएंगे दा लिनिंग टावर आफ पीजा तो देखिए रात का व्यू बहुत ही अच्छा था इस टावर को ट्राक्स की पाइप, क्लाचेस, बियारिंग्स और ब्रेक पाइप यह सब चीजों से इसको बनाया गया इसका व्यू बहुत अच्छा था इसके आगे हम देखेंगे पैरिस की आईफिल टावर देखिए, देखके तो दूर से रियल आईफिल टावर की फिलिंग आ रहा था मेरे चैसा जो लोग पैरिस जाने ही सकते हैं, वो इसको तो बिजिट करी सकते हैं इसको बनाने में पेट्रोल टैंक, एंगेल प्लेट, यह सब स्क्रैप मेटरियल 15 टॉन का यूज किया गया है अभी हम आ गया है, अमेरिका की स्टैचू अफ लिभर्टिप के पास इस स्टैचू में जो नीचे का पोर्शन है, यह मेटल को मेल्ट करके यह सारे ब्रिक्स बनाया गया है और उपर में स्टैचू के हाथ में जो टॉर्च है, वो मोटर साइकल की रीम से बनाया गया उसके जो हैर से वो साइकल की चेन से और जो हाथ में किताब है वो पार्क की बेंच की मेटल सेट से बनाया गए अब ही हम पोच गए ताज महल पर ये ताज महल 1600 साइकल की रीम बाइक के कार की नाट्स, बोर्ट्स, इलेक्ट्रिकल ओयर्स एंड कुछ बरतन यूटेंसिल से ये ताज महल बनाया गया था अब ही हम आ गए रोम्स की लार्चेस्ट कुलाजियम पर इसको भी आप देख रहे हैं कार हुइल्स, चिल्डेन्स पार्प की पिलर्स और बहुत सारे स्क्रैप मेटल पार्ट्स से ये कुलाजियम बनाया गया है अब देख रहे हैं ये सारे पिलर हैं, अभी चलते चलते रस्ते में हमें एक हाउस मिल गया ये भी पार्क के रेलिंक्स, स्क्रैप मेटरियल अभी हम आ गये हैं ब्राजिल की रियोडी जनरों में जो क्रिश्ट रीडिमार की स्टैचू है उस पर इस स्टैचू को बहुत ही प्रवित्र माना जाता है ये भी कार का स्पेर पार्ट्स, साइकल की रीम और भी बहुत सारे इस प्यार पार्ट से इसको बनाय गया है तो अगर आप दिल्ली में ये पार्क में कभी नहीं आए तो इस जगा को जरूर विजिट कीजिए पॉसिबल हो तो आप रात को आप नाइट आउटिंग के लिए ये जगा बहुत ही बेस्ट है देखिए इधर एक जिराफ बना हुआ है ये भी बहुत अच्छा है आप फ्रेंड्स के साथ फैमिली के साथ अच्छा टाइम स्पेंट करने चाते हैं और सेवेन वांडर्स देखने चाते हैं तो इस जगा को जरूर विजिट कीजिए पार्क के हर जगा पर बहुत सारे बेंचे से आपका फैमिली के साथ आके या ओल्डेज लोगों को भी लेके आ सकते हैं बैटने का भी जगा है और इधर देखिए एक वाटरफॉल है ये भी बहुत अच्छा व्यू था और एक खास चीज इधर है ये है फूट कोट इस फूट कोट में बहुत सारा रेस्टूरेंट स्टॉल है आप हर एक टाइप का खाना इधर एवेलेबल है हमने सिर्फ आइसक्रीम खाया था और अगर हमारा वीडियो अच्छे लगे प्लीस लाइक कीजिए कॉमेट कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू मिलते कोई अगले वीडियो